इस वीडियो में बात करेंगे B A second semester के sociology के पेपर टू के most important question and answer के बारे में। जिन भी छात्रों की परीक्षा ऑब्जेक्टिव बेस पे होने वाली यानी कि MCQ प्रणाली पे, उनके लिए वीडियो महत्वपूर्ण है, क्योंकि आज की इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन हैं वो MCQ यानी कि ऑब्जेक्टिव बेस के हैं। तो वीडियो को पूरा जरूर देखें, जहां पर परीक्षाएं ऑब्जेक्टिव होने वाली हैं जिन भी यूनिवर्सिटियों में। तो ये मैं आपको बता दूं, ये जो पे मतलब कि ये B.A 2nd semester के छात्रों के लिए महत्वपूर्ण है, जिनका सब्जेक्ट sociology यानी समाजशास्त्र है, और जो प्रश्न पत्र है वो द्वितीय प्रश्न पत्र है, ठीक है। और द्वितीय प्रश्न पत्र का नाम है भारतीय समाज मुद्दे और समस्याएं, ठीक है। तो इसी से जुड़े सारे क्वेश्चन हैं। तो पहला आज की इस वीडियो का क्वेश्चन है, पहला है कि भारत में जाति पर आधारित राजनीति से निम्न जातियों की स्थिति में होने वाले सुधार को एम एन श्रीनिवास ने किस प्रक्रिया के द्वारा स्पष्ट किया है? तो वो कौन सी प्रक्रिया है, यहाँ पर ऑप्शन देंगे, वो आपको बताना है। तो उस प्रक्रिया का नाम है सांस्कृतिकरण, याद रखेंगे सांस्कृतिकरण, ठीक है। ए नंबर सही उत्तर होगा। क्वेश्चन बहुत सारे हैं, इसलिए वीडियो लंबी ना हो, इसलिए मैं आपको फास्ट क्वेश्चन और उसका उत्तर बताऊंगा, ठीक है। और पीडीएफ भी हम आपको प्रोवाइड करा देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में राष्ट्र निर्माण के लिए निम्नांकित में से कौन सी दशा बाधक है? तो इन ऑप्शन में से जो सही उत्तर हो जाएगा हो जाएगा जातिवाद। ये जो है, ये दशा जो है वो बाधक है, ठीक है, राष्ट्र भारत में राष्ट्र निर्माण के लिए, ठीक है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी दशा जातिवाद के विकास का कारण नहीं है? तो इनमें से जो सही उत्तर हो जाएगा हो जाएगा परिवहन के साधनों में वृद्धि, ये मुख्य कारण नहीं है, ठीक है। अगला है कि जातिवाद की समस्या निम्नांकित में से किस दशा को अभिव्यक्त करती है? तो जातिवाद इन इनमें जो ऑप्शन दिए गए हैं, ठीक है, इनमें जो ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से जिस, जिस दशा को अभिव्यक्त करती है, ठीक है, उसका नाम है अपनी जाति के प्रति कटिबद्धता, यानी कि सा नंबर सही उत्तर सी नंबर, ठीक है। अगला प्रश्न है कि निम्नांकित में से किस समाज सुधारक ने जाति असमानताओं के विरुद्ध संघर्ष किया है? ठीक है, तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, पेरियार रामास्वामी नायकर ने, ठीक है, इन्होंने संघर्ष किया है। अगला क्वेश्चन है कि वर्तमान दशाओं में जातिवाद में होने वाली वृद्धि का मुख्य आधार क्या है? ठीक है, तो इस समय इसका जो मुख्य आधार आधार है वो है राजनीतिक, सी नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि राजनीति की भाषा में निम्न जातियों के संगठनों को किस नाम से संबोधित किया जा सकता है? ठीक है, तो वो संबोधित किया जा सकता है दबाव समूह के नाम से, ठीक है। अगला है कि अनुसूचित जातियों में संपन्न और प्रभावी लोगों को सच्चिदानंद ने किस नाम से संबोधित किया है? ठीक है, तो उसका उसका नाम है हरिजन अभिजात, ठीक है, ध्यान ध्यान दे देंगे, ठीक है आप सभी।
नेक्स्ट है कि निम्नांकित में से या निम्नलिखित में से एक दशा जातिवादी को अभिव्यक्त करती है, उसका क्या नाम है, यानी कौन सा ऑप्शन यहाँ पर सही होगा वो आपको बताना है। तो जो अभिव्यक्त करती है उसका नाम है अपनी जाति के प्रति पक्षघात की भावना, सी नंबर सही उत्तर होगा। अगला है कि जब हम वास्तविक तथ्यों को जानने से पहले ही विभिन्न जातियों के प्रति अपनी मन में कुछ धारणाएं विकसित कर लेते हैं तब इस दशा को क्या कहा जाता है, या फिर इस दशा को कहा जाता है, तो इस दशा को कहा जाता है जाति पूर्वाग्रह। ए नंबर सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में विभिन्न जातियों के एक दूसरे से पृथक करने में निम्नांकित में से ए, किसे आधारभूत का कारण कहा जाएगा? ठीक है, तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा अंतर्विवाह का नियम, बा नंबर सही उत्तर होगा, यानी कि बी नंबर। अगला है कि भारत में जातिवाद के विकास का एक मुख्य कारण कौन सा है? तो भारत में जातिवाद के विकास का एक मुख्य कारण जो है वो मैं आपको बता ही चुका हूँ, जाति है, यहाँ पर है जातिगत संगठन। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है कि भारत में लोकतांत्रिक व्यवस्था में प्रत्याशियों के चयन और मतदान व्यवहार का मुख्य आधार क्या है? ये भी महत्वपूर्ण है एग्जाम के लिए, इसका भी उत्तर आपको जानना बहुत ही जरूरी है। ठीक है, इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जातिगत समीकरण। ओके, अगला प्रश्न है कि राजनीतिक दृष्टिकोण से केरल की सबसे प्रभावशाली जाति निम्नांकित में से कौन सी है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा रझावा। ठीक है, कौन सी जाति है? रझावा। ओके, नेक्स्ट प्रश्न आप लोगों के समस्त प्रस्तुत है कि जाति प्रस्थित, ठीक है, प्रास्थित में सुधार की आकांक्षाएं साधारण हैं, परंतु वे तब तक प्राप्त नहीं होती जब तक जाति प्राप्त नहीं कर लेती। तो पंद्रह नंबर प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा अनुष्ठानिक पवित्रता, आ नंबर सही उत्तर। अगला है कि इनमें से या निम्नलिखित में से कौन सी जाति व्यवस्था की आवश्यक विशेषता नहीं है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा गतिशीलता विशेषता नहीं है। ठीक है, सी नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न आप लोगों के समस्त प्रस्तुत है कि निम्नलिखित में से या निम्नांकित में से किसी विकृत जाति प्रथा से संबंधित है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा उपरोक्त में से ये सभी संबंधित है, जैसे कि अस्पृश्यता है, ऊंच नीच का संतरण है, व्यावसायिक जड़ता भी है। ठीक है, इसलिए सही उत्तर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि जाति प्रथा किस समाज की विशिष्टता है? जाति प्रथा किस समाज की विशिष्टता है? विशिष्टता, ठीक है, तो ऑप्शन यहाँ पर देगा, इनमें जो सही उत्तर हो जाएगा वो हिंदू समाज की विशिष्टता है। ठीक है, बी नंबर सही उत्तर होगा।
अगला प्रश्न कह रहा कि जाति व्यवस्था की निम्न विशेषताओं में कौन सी विशेषता अभी भी महत्वपूर्ण है? ठीक है, तो उस व्यवस्था का नाम है जाति के अंदर विवाह, यानी कि मतलब कि जिस कास्ट में आप हैं उसी कास्ट में शादी करें। अगला है कि निम्न में से किसने जाति के प्रजातीय तत्वों को महत्व दिया है? उनका नाम है लिजले, जो कि एक महत्व महत्व मतलब कि एक विद्वान है, एक समाजशास्त्री हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि जाति प्रथा का सर्वप्रथम व्यवस्थित अध्ययन किसके द्वारा किया गया था? ठीक है, तो ये जो सबसे सर्वप्रथम सबसे व्यवस्थित अध्ययन किया गया था डी एन मजूमदार के द्वारा। ठीक है, बी नंबर सही उत्तर होगा, ध्यान रखेंगे। अगला है कि सामाजिक वर्ग का मूलभूत निर्धारक होता है आयु, यानी कि उम्र। ठीक है, अगला प्रश्न है कि वर्तमान समय में संगठित मजदूर मुख्य रूप से निम्न में से किसका प्रतिनिधित्व करता है? ठीक है, तो जो करता है प्रतिनिधित्व उसका नाम है सु परिभाषित वर्ग। ए नंबर सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है कि व्यक्ति के वर्ग का निर्धारण होता है, व्यक्ति के वर्ग का निर्धारण होता है उसकी सामाजिक परिस्थिति द्वारा होता है। ठीक है, अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से एक जाति की विशेषताएं कौन सी हैं? तो इनमें से जो जाति की व्यवस्था विशेषताएं जो है, ठीक है, वो है, ठीक है, अनुष्ठानिक परिस्थिति। ठीक है, सी नंबर सही उत्तर होगा। अगला है कि जाति की छह विशेषताओं का उल्लेख किया है किस विद्वान ने, किस समाजशास्त्री ने? तो उनका नाम है घुरिये। ठीक है, क्या नाम है? घुरिये। ठीक है, ये समाजशास्त्री हैं। अगला प्रश्न है कि जाति की विशेषता क्या है? तो जाति की जो विशेषता है वो जाति केंद्र स्थिरता भी है, भोजन सहवास का प्रतिबंध भी है, संस्तरण भी है, इसलिए राइट आंसर डी हो जाएगा, उपयुक्त में से सभी या फिर इनमें से सभी या फिर सभी। ठीक है, अगला प्रश्न है कि जात एक मनो वैज्ञानिक प्रघटना है एवं हिंदू मस्तिष्क में गहराई से बैठ गई है, ये किसकी अवधारणा है? तो ये जो अवधारणा है वो है एस सी दुबे जी की। राइट आंसर ए हो जाएगा। ओके, चलिए अगला प्रश्न है कि राजनीतिक भाषा में उपजाति के प्रति निष्ठा का भाव ही जातिवाद है, ये कथन किसका है? तो ये जो कथन है वो है के एम पणिक्कर का। किसका है? के एम पणिक्कर का। सी नंबर सही उत्तर होगा। अगला है कि भारतीय समाज में विद्यमान जातिवाद का एक प्रमुख कारण कौन सा है, यानी मुख्य कारण कौन सा है? तो उसका नाम है विवाह संबंधी प्रतिबंध, ये है मुख्य कारण। अगला प्रश्न आप लोगों के समस्त प्रस्तुत है कि जातिवाद राजनीति में रूपांतरित जाति के प्रति निष्ठा है, ये कथन किस विद्वान का है? ठीक है, तो ये जो कथन है, ध्यान से सुनेंगे, ये जो कथन है वो कहा गया है आचार्य विनोबा भावे के द्वारा, या फिर आचार्य विनोबा भावे ने कहा है इस कथन को। ठीक है, अगला प्रश्न है कि किसने कहा है कि आजकल जातीय एकता की भावना इतनी सुदृढ़ है कि इसे उचित रूप से जाति भक्ति बताया गया है। ठीक है, तो ये जो कथन है वो कहा गया है किसके द्वारा कहा गया है, जिन छात्रों को मालूम है बेशक कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। ये कहा गया है जी एस घुरिये के द्वारा। सी नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि निम्न में से किसने जातीय आधार पर निर्मित संगठनों को पैरा कम्युनिटीज कहा है? तो उनका नाम है रुडाल्फ व रुडाल्फ ने, यानी कि बा नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन जातिवाद को बढ़ावा देने वाला कारक नहीं है इन ऑप्शनों में से, तो उसका नाम है पश्चिमीकरण की प्रक्रिया। ये है जातिवाद को बढ़ावा देने वाला कारक नहीं है। ठीक है, अगला है कि जातिवाद की समस्या को समाप्त किया जा सकता है किसके द्वारा? ठीक है, तो जातिवाद की जो समस्या है वो ख़त्म किया जा सकता, समाप्त कर दिया जा किया जा सकता इन सभी के द्वारा, यानी कि अंतर्जातीय विवाहों के द्वारा, जातीय संगठनों पर रोक लगा करके, जातियों में आर्थिक व सांस्कृतिक समानता का समानता लाकर। ठीक है, इसलिए सही उत्तर इनमें से सभी या फिर ये सभी होगा। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्न में से कारक जातिवाद को प्रोत्साहित करता है, यानी कि इनमें से कौन सा कारक जातिवाद को प्रोत्साहित करता है। ठीक है, यानी उसको आगे बढ़ने की प्रेरणा देता है। ठीक है, तो 36 नंबर प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा उपर्युक्त में से सभी, क्योंकि ये सभी इसको प्रोत्साहित करते हैं या फिर करता है। अगला प्रश्न है कि अतः जातिवाद अत्यंत तीव्र, अंध एवं परम समूह भक्ति है जो न्याय के स्वस्थ सामाजिक आदर्शों, अचत्य समानता एवं विश्व बंधन, ठीक है, बंधुत्व की अपेक्षा करती है। जातिवाद की यह परिभाषा किस विद्वान ने दी है? ठीक है, तो ये जो परिभाषा है वो किसके द्वारा दी गई है आपको मालूम है तो कमेंट में जरूर बताएं। ये दी गई है काका कालेलकर के द्वारा। ठीक है, काका कालेलकर के द्वारा। ए नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा कारण जातिवाद से संबंधित नहीं है? ठीक है, तो वो कारण है राष्ट्रीय विचारधारा का विकास, डी नंबर सही उत्तर होगा।
अगला है कि किसने कहा कि प्रजातंत्रात्मक या समाजवादी दृष्टिकोण से जातिवाद अभिशाप तथा आपत्तिजनक है, मानवीय दृष्टिकोण से भी यह पूर्ण रूप से अवांछनीय है। तो ये कहा गया है पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। ठीक है, नेक्स्ट है कि जातिवाद को कम करने में निम्न में से किस कारक का प्रमुख योगदान है? तो जातिवाद को कम करने में जो कारक है उसका योगदान है, उसका नाम है ए और बी दोनों, यानी कि पश्चात जीवन दर्शन का प्रचार और उदीयमान लोकतंत्र। ठीक है, ये दोनों है, इसलिए डी नंबर सही उत्तर होगा। ठीक है, अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्वतंत्रता के बाद भारत में खेती हर तथा ग्रामीण वर्ग संरचना में होने वाले परिवर्तन का आधारभूत कारण क्या था? ठीक है, अब ये क्वेश्चन आपके फोर्थ यूनिट के हैं। आपका जो पेपर है वो सेकेंड पेपर वो चार यूनिट में डिवाइड है, यानी कि चार यूनिट से जुड़े क्वेश्चन आएँगे। इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी, उसमें फर्स्ट यूनिट और सेकेंड यूनिट कवर किया था। वो वीडियो भी मैंने करीब करीब तीन से चार दिन पहले अपलोड किया, चैनल पर जाके देख सकते हैं। उसमें फर्स्ट और सेकेंड यूनिट से जुड़े क्वेश्चन है। इसमें सेकेंड और फोर्थ, सॉरी इसमें थर्ड और फोर्थ यूनिट से जुड़े क्वेश्चन। अभी तक चालीस क्वेश्चन ये आपके थर्ड यूनिट के थे। अब अब जो आपको क्वेश्चन दिख रहे हैं ये आपके फोर्थ यूनिट के हैं, ध्यान से समझेंगे। ठीक है, तो जो पहला प्रश्न है, स्वतंत्रता के बाद भारत में खेतीहर तथा ग्रामीण वर्ग संस्था में होने वाले परिवर्तन का आधारभूत कारण क्या था? ठीक, वो आपको बताना है। चलिए बता, इसका सही उत्तर हो जाएगा कौन सा, आपको मालूम है तो कमेंट सेक्शन में बेशक अपनी राय दें। सी नंबर सही उत्तर हो जाएगा, जमींदारी व्यवस्था का उन्मूलन। नेक्स्ट है कि भारत में स्वतंत्रता के बाद निम्नलिखित में से कौन सी एक दशा ग्रामीण वर्ग संरचना में परिवर्तन होने का कारण है? ठीक है, तो उसका नाम है जमींदारी व्यवस्था का उन्मूलन। ठीक है, बी नंबर सही होगा। अगला है कि भारत में लोकतांत्रिक व्यवस्था के कारण समाज में किस नए उच्च वर्ग का उदय हुआ, उसे क्या कहा जाता है? ठीक है, तो उसे कहा जाता है राजनीतिक अभिजन। ए नंबर सही उत्तर होगा। ठीक है, ये इतना महत्वपूर्ण है इसलिए इस क्वेश्चन को इग्नोर करेंगे, अगले क्वेश्चन पे फोकस करेंगे। लिखा कि इनमें से या निम्नलिखित में से किसने भूस्वामित्व, आर्थिक परिस्थिति तथा राजनीतिक शक्ति के आधार पर ग्रामीण वर्ग संरचना के चार वर्गों का उल्लेख किया है? ठीक है, तो उनका नाम है A R Desai. D number सही उत्तर। नेक्स्ट है कि सामाजिक वर्ग को निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता नहीं है? तो उस विशेषता का नाम आपको बताना है। इस विशेषता का नाम है प्रदत्त परिस्थिति। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नगरीय सांस्कृतिक, ठीक है, नगरीय संस्कृत में आपराधिक व्यवहारों के द्वारा आजीविका उपार्जित करने वाले निम्न वर्गों को क्या कहा जाता है? तो उसको कहा जाता है पथ भ्रष्ट वर्ग। बी नंबर सही उत्तर होगा।
नेक्स्ट है कि स्वतंत्रता के बाद भारत में खेतीहार तथा ग्रामीण वर्ग संरचना में होने वाले परिवर्तन का आधारभूत कारण क्या था? वो है आपका ऑप्शन नंबर जमींदारी व्यवस्था का उन्मूलन, ठीक है, सी नंबर। अगला है कि निम्नलिखित में से किसने वर्ग की अवधारणा को सांस्कृतिक आधार पर परिभाषित किया है? उनका नाम है लैपियर, ए नंबर सही उत्तर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन से वर्ग की विशेषता नहीं है? तो जो वर्ग की विशेषता नहीं है इनमें से वो सही उत्तर हो जाएगा प्रदत्त स्थित, ठीक है। अगला है कि निम्नलिखित में से किसने उत्पादन के साधनों तथा उत्पादन के संबंधों के संदर्भ में वर्गों की प्रकृति को स्पष्ट किया है, ठीक है। तो जिन्होंने इसकी प्रकृति को स्पष्ट किया है उनका नाम है कार्ल मार्क्स, ठीक है, कार्ल मार्क्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विभिन्न समाजों में वर्ग निर्माण के आधार एक दूसरे से भिन्न हो सकते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा आधार किसी भी समाज में वर्ग निर्माण का आधार नहीं होता है? उसका नाम है राजनीतिक दल की सभ्यता, ये नंबर सही उत्तर होगा। अगला कि सामाजिक वर्ग है कि श्रेणी, ठीक है, सामाजिक वर्ग है कि श्रेणी, ठीक है, ये नंबर सही उत्तर होगा। अगला कि सामाजिक वर्ग सामान्यतः निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता रखता है? तो सामान्यतः जो विशेषता रखता है उसका नाम है मूल्यों का संचय, आचरण की व्यवस्था, एक जीवन पद्धति, इसलिए राइट आंसर उपरोक्त में से सभी होगा। अगला कि सामाजिक वर्ग है, तो यहाँ पर आ, मतलब कि सामाजिक वर्ग की विशेषता कौन सी है? तो यहाँ पर आपको ऑप्शन देगी, इनमें जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका बी नंबर, सभी उच्च विशेषीकृत समाजों की विशेषता है, ठीक है। अगला है समाज विज्ञानों के समाज वैज्ञानिकों के द्वारा सामाजिक वर्ग निर्धारण के लिए सामान्यतः प्रयुक्त आधार कौन सा है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, आय, व्यवसाय और शैक्षणिक स्तर। नेक्स्ट है कि किसने कहा है कि वर्ग सामाजिक समूह नहीं है वरना ये लोगों का समग्र है जो जीवन के समान अवसर रखते हैं। इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा option number option number D, Emile Durkheim. Next है कि वर्ग संस्तरण का उचित आधार कौन सा है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा आपका आर्थिक, ठीक है। तो बाकी इसी तरह यहाँ पर और भी कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं जो कि मैं आपको ये पूरा का पूरा Telegram व्हाट्सएप पे प्रोवाइड कर दूंगा, तो वहाँ से आप लोग इन सभी क्वेश्चनों का उत्तर तैयार कर लेंगे। ज़्यादा तो नहीं, लेकिन कुछ हेल्प तो आपकी हो ही जाएगी। अगर आप पीडीएफ प्राप्त करना है तो Telegram पे मैसेज कर दीजिएगा, वहाँ पर हम प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है। बाकी आप क्वेश्चन का उत्तर जो हमने बताया उसी के हिसाब से मैच कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।